कि नहीं, स्वच्छता आवश्यक है। और उसका प्रभाव ये हो रहा है कि पिछले कुछ वर्षों में अगर आप देखेंगे, इतना बारिश और इतना जल भराव के बावजूद चूँकि सड़कों में गड्ढे और ये सब बारिश की इंटेंसिटी पूरे विश्व में अनइवन हो रही है, उसके बाद भी जो बीमारियां थी, जैसे डेंगू का प्रकोप कम हुआ है, जो मच्छरों वाली और बीमारियां थी उनका प्रकोप कम हुआ है, क्योंकि स्वच्छता से हमारा बहुत सारे लाभ हैं। दूसरा जो गांधी जी का एक बहुत बड़ा सिद्धांत था अहिंसा का, आज के युग में मुझे लगता है जब पूरी दुनिया विश्व युद्ध की तरफ बढ़ रही है, अजरबैजान आर्मेनिया लड़ रहा है, चाइना और उसका पड़ोसी मुल्क जो है वो एक दूसरे के सामने आके खड़े हो गए हैं, यूक्रेन और रशिया लड़ाई लड़ ही रहा है, और कई जगह इस तरह की परिस्थितियां बन गई हैं जब पूरा विश्व एक विश्व युद्ध के कगार पे खड़ा हुआ है, तो गांधी जी के सिद्धांत अहिंसा के बहुत ही मुझे लगता है कि सकारात्मक एक वातावरण पैदा कर सकते हैं। अभी एससीओ समिट में हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी गए, पूरा विश्व उनकी तरफ देख रहा था और विश्व के दूसरे बड़े नेता पुतिन से उन्होंने बड़ा स्पष्ट शब्दों में कहा, आज का युग युद्ध का नहीं है, आज का समय युद्ध का नहीं है। तो ये जो गांधी जी की जो सोच है, जो विचार है, उनको हम आगे बढ़ा रहे हैं। निश्चित रूप से उसका पूरे विश्व को लाभ हो रहा है। आज पूरे विश्व में गांधीयन फिलॉसफी पढ़ाई जा रही है, लोग उसके समर्थक हैं, लोग उसको फॉलो कर रहे हैं। निश्चित रूप से हिंदुस्तान में तो हम लोग उनके अनुयायी हैं ही, लेकिन पूरा विश्व उसको आज मान रहा है। गांधी जी ने आप देखिए जो एक इतना बड़ा हम आज़ादी का आंदोलन, अभी सत्येंद्र जी ने मुझे चरखा दिया, मुझे देख के बड़ा अच्छा लगा। तो ये आप देखिए जो चरखा का ये जो एक चलाया, उसके पीछे सोच क्या थी कि Bharat आत्मनिर्भर बने। उस समय अगर आपको याद हो, बहुत सारा जो कपड़ा था वो विदेश से हम लोग इंपोर्ट करते थे। गांधी जी की सोच थी कि हम लोग आत्मनिर्भर बने, उसी को माननीय प्रधानमंत्री जी आगे बढ़ा रहे हैं।
नमक आंदोलन उन्होंने शुरू किया कि भारतीय जो परिवेश है, जो जलवायु है, उसमें नमक के बिना जीवित नहीं रहा जा सकता, तो वो उन्होंने उसके लिए आंदोलन किया। उनका जितने भी उनके कार्यक्रम रहे, जितने भी आंदोलन रहे, वो उस परिस्थिति के, उस विचार के और उस समय उनकी क्या रेलिवेंस थी, उन सब के ओतप्रोत थे। आज वही काम भारत सरकार बहुत आगे लेके आ रही है। अभी तीन वर्ष पूर्व गांधी जी का अभी एक सौ तिरपनवा है वर्ष चल रहा है जन्म का, उससे पूर्व जब एक सौ पचासवां वर्ष था, पूरे हिंदुस्तान ने उसको बड़े गर्व से मनाया, बड़े उल्लास के साथ मनाया और पूरे विश्व में भी उसने जितनी भारतीय एम्बेसी थी उन्होंने बहुत बढ़ चढ़ कर उसको हिस्सा लिया और हर जगह जहाँ जहाँ की भी सरकारें रहीं वहाँ पे इंडियन एम्बेसी को उनका भरपूर सहयोग मिला। आप चाहे अमेरिका देख लें, ब्रिटेन देख लें, जितने भी जर्मन देखें, जापान देखें, सबने गांधी का जो 150वां जो जन्म वर्ष था उसमें गांधी जी को अपनी सच्ची श्रद्धांजलि देने के लिए हर जगह कार्यक्रम कराए हैं। भारत में बहुत बड़े कार्यक्रम हुए हैं और मैं सत्येंद्र जी को बहुत बधाई देता हूं कि वो इस श्रृंखला को आगे बढ़ा रहे हैं। एक एक बूंद से ही पूरा घड़ा भरता है, एक एक बूंद से ही पूरा समुद्र बनता है। तो आपका प्रयास मैं मानता हूं कि एक बूंद वाला नहीं, एक समुद्र वाला है कि इन परिस्थितियों में भी आप कर रहे हैं। और जो यहाँ पे ऑडियंस बैठी है, मैं उसको बहुत सैल्यूट करता हूँ कि इन स्थितियों में आपने मौसम की परवाह न करते हुए आप यहाँ आए और इस कार्यक्रम में अपना प्रतिभाग कर रहे हैं। यहाँ आदरणीय गुरुजी की उपस्थिति है, उनका मैं बहुत बड़ा प्रशंसक हूँ। उनसे बहुत कुछ, जब भी उनका मैं उद्बोधन सुनता हूँ, बहुत कुछ मुझे सीखने को मिलता है। तो मैं अपनी वाणी को विराम देता हूँ। आयोजकों को इस सुंदर कार्यक्रम के आयोजन के लिए बधाई देता हूँ। और हमारी जो बहन हैं, इतना अच्छा संचालन कर रही हैं कि हर आदमी में जो एनर्जी है वो बरकरार है, वो कभी भी जो है एनर्जी डाउन नहीं होने देनी, होने दे रही हैं। आपको भी बहुत बहुत बधाई, बहुत शुभकामनाएं। सभी को मेरा प्रणाम, धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।
बहुत बहुत शुक्रिया आदरणीय। ऊर्जा जो है आपके शब्दों ने दी है हमें, और आपकी ये बातें, आपका कथन, आपका उत्साहवर्धन यकीनी तौर पर हमारे लिए बहुत बड़ी संपदा है, बहुत बड़ी दौलत है।
किसी शायर ने कहा है कि आपके सर पर छाया बन के चलेगी धूप में, आपके सर पे छाया बन के चलेगी धूप में, वक्त रुखसत घर से अपनों की दुआ ले जाओ। तो आपने जो दुआएं दी हैं, जो आशीर्वाद दिया है, जो संबल दिया है, जो प्रोत्साहन दिया है, बेशकीमती है यकीनी तौर पर। मैं चाहूँगी कि एक बार और ज़ोरदार तालियां जो हैं हो जाएं। और अब जो है हम आगे की ओर बढ़ते हैं और गांधी जी का स्मरण होते ही सबसे पहले हमें पीर पराई जाने रे भजन जो है वो जहन में घूमना शुरू हो जाता है। कभी भी आप सुने उन पंक्तियों को तो आप एक अलग दुनिया में चले जाते हैं, शांत और सुकून भरी दुनिया में। गांधी सही कहते थे, जो सर ने उदाहरण दिया कमाल का उदाहरण है कि भाई लड़ाई की आवश्यकता ही नहीं है ना, प्रेम से बहुत कुछ जीता जा सकता है। प्रेम में इतनी ताकत है कि पूरी दुनिया को जीता जा सकता है। और आज की दुनिया बारूद के ढेर पर बैठी है, चिंगारी की ज़रूरत है, बस उस चिंगारी से बचना है, बहुत शांत होना है, बहुत सुकून से भरना है। इसीलिए Bharat में हमारे माननीय प्रधानमंत्री महोदय द्वारा भी योग को जो प्रोत्साहित किया जा रहा है, क्योंकि वो हमें शांत करता है, सुकून देता है। तो उसी तरह से गांधी जी के भी विचार रहे। तो चलिए आपको सुकून की दुनिया की ओर लिए चलते हैं। अभी आपको एक ऐसे स्वर लहरियों में डुबो देते हैं जहां आनंद ही आनंद है। और मेरा आग्रह रहेगा कि तन्मयता से सुनिएगा, ध्यान से सुनिएगा, डूब करके सुनिएगा, बहुत आनंद आने वाला है। क्योंकि जो ये पेशकश लेकर के आ रही है टीम, वो जो हैं अनिका कौर हैं, कमाल की शख्सियत हैं, लाजवाब उनकी आवाज़ में जादू है, तिलिस्म है उनकी आवाज़ में, कमाल की भजन गायिका हैं वो। और उनकी वो जिस तरह से स्वर लहरियां जब छेड़ती हैं तो एक अलग ही वातावरण, मधुरिम सा वातावरण जो है वो तैयार करती हैं हमेशा। मैं चाहूँगी अनिका जी को ज़ोरदार तालियों के साथ हम मंच पर आमंत्रण दें। और उनके स्वागत अभिनंदन के लिए मैं बबीता जी को बुलाना चाहूँगी। बबीता जी, बबीता जी का परिचय मैं कराए देती हूँ। <laughs> बबीता जी जो है वो सत्येंद्र जी की धर्म पत्नी है, यानी कांधे से कांधा मिलाकर के जो सहयोग करती हैं utthan samiti को निरंतर ऊंचाइयों तक, बुलंदियों तक ले जाने के लिए, पत्नी के लिए तालियां ज़्यादा होनी चाहिए। <laughs> बहुत सारा समर्पण और सहयोग रहता है पत्नियों का। तो बबीता जी जो हैं वो अनिका जी का स्वागत अभिनंदन करेंगी। टीम जो है अब utthan की टीम से आग्रह है कि स्वागत अभिनंदन के लिए सहयोग करें। और अगर हमारे बीच में विभा जी हैं या अमिता जी हैं या सरिता अग्रवाल जी, तो वो भी मंच पर आ जाएं। एस के अग्रवाल जी, अमित अग्रवाल जी, अमिता जी, जी अमिता गोयल आ जाइए प्लीज़ आप भी मंच पर और बबीता जी का सहयोग कीजिए।
अनिका जी की मुस्कान बड़ी प्यारी है और वो खुद भी बहुत प्यारी है और वो जब स्वर लहरियाँ छेड़ती हैं तो वो भी उतनी ही आनंदमयी होती हैं। बहुत खूबसूरत उनकी पेशकश हमेशा रहती है। गाने का मेरा ये मानना है कि जब भी आप कुछ गाते हैं वो आवाज़ या गले से नहीं गाया जाता, जब वो रूह से गाया जाता है, जब वो दिल से गाया जाता है तो दिल से निकल कर दिल तक पहुंचता है। और अनिका जी यही काम करती हैं कि वो ऐसी स्वर लहरियाँ छेड़ती हैं जो उनके हृदय से निकलकर आप सबके हृदय तक पहुंचती हैं। ये utthan samiti की ओर से जो है अपने कलाकार का स्वागत, अभिनंदन। देखिए, ये बड़ा कमाल का कॉन्सेप्ट सर ने भी अभी जिक्र किया, चरखा। चरखा देखते ही कहीं भी चरखा दिखे हमें गांधी याद आते हैं हमेशा। आत्मनिर्भरता का एक संकेत है ये चरखा, और आत्मनिर्भरता की यही छोटी-छोटी बातें हमें कोरोना काल में बहुत याद आईं, जब हम विषम परिस्थितियों से घिरे, जब सारे व्यवसाय ठप हो गए, सब कुछ बंद हो गया, तब लगा कि छोटी-छोटी जो ये हमारी बुनकर के काम या छोटे-छोटे जो काम हैं जो हम बहुत कम पैसा लगा करके अपने आसपास ही कहीं कर सकते हैं, छोटी जगह में भी, वो कितने फलदायी होते हैं, बजाय इसके कि बड़े-बड़े उनके बाट जो हैं हम। तो अब जो है तालियां उस तरफ से ज़्यादा आ रही हैं, क्योंकि अनिका जी शायद उधर से आई थी कि इधर से आई थी। जोरदार तालियां अनिका।